जी हाँ, नमस्कार मित्रों, आज है सेवन्थ दिसंबर, यानी UPSC prelims को अब एग्जैक्टली छः महीने बाकी हैं। इसमें डरना बिल्कुल नहीं है, डिसिप्लिन के साथ तैयारी करते रहना है। हमारा स्टडी प्लान क्या होना चाहिए, स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, वो सब के लिए मैं एक अलग सेकंड वीडियो आज बनाने जा रहा हूँ, वो अलग। लेकिन इस वीडियो में हम पहले खेल ख़त्म करते हैं कि आज के Current Affairs न्यूज़पेपर में जानने लायक चीज़ें क्या थी। वैसे आज जानने लायक कम ही Current Affairs थे। तीन चार मुद्दों में इंडिया और रशिया का RE-LOS अग्रीमेंट साइन नहीं हुआ। चीन में कहा जा रहा है sinicization of Religion किया जाए, ऐसा क्यों है। और ये मेंस पेपर फॉर एथिक्स में leadership qualities Mandela versus Suu Kyi, एक एक करके देखते हैं। सबसे पहले पेज वन, रशिया के प्रेसिडेंट व्लादिमीर पुतिन की भारत यात्रा। अब भारत और रशिया के अंदर क्या जानने लायक चीज़ें थी इंटरनेशनल रिलेशन में, वो तो हमने कल ही कंप्लीट कर दिया था। आज नया जानने को क्या है, जो हमने पहले कहा था वही कि ए के टू ज़ीरो थ्री का अग्रीमेंट साइन होता है, लेकिन एक अग्रीमेंट साइन नहीं हो पाया, वो समझना है। फर्स्ट ऑफ ऑल, इंडिया और अमेरिका के बीच डिफेंस अग्रीमेंट और सामने इंडिया और रशिया के साथ डिफेंस अग्रीमेंट, उस तरह से समझते हैं। 2016 में अब भारत ने अमेरिका के साथ लॉजिस्टिक एक्सचेंज मेमोरेंडम अग्रीमेंट यानी LEMOA साइन किया। वो ऐसा कि अमेरिका के नेवल बेसिस पर भारतीय जहाज वो जाके अपना फ्यूल स्पेयर पार्ट रिपेयर कर सके और उसी तरह अमेरिकी जहाज भारत के नेवल बेसिस पे अपना रिपेयर मरम्मत का काम करवा सके। तो इससे फ़ायदा क्या होता, navy to navy cooperation, anti piracy operation in this, uh, African, uh, coastal area, वो सब होगा। साउथ चाइना सी के सामने अपने मित्र राष्ट्रों को हम प्रोटेक्ट कर सके चीन के खिलाफ, वो सब था। उसके बाद 2018 में अमेरिका और इंडिया के बीच साइन हुआ communication compatibility and security agreement यानी COMCASA. वो ऐसा है कि जो सपोज आप व्हाट्सएप यूज़ करते हो और मैं TELEGRAM यूज़ करता हूँ, तो हम आपस में कम्युनिकेट नहीं कर सकते। तो दोनों के एक ही प्रकार के सिस्टम हो, एक ही प्रकार की एनक्रिप्टेड टेक्नोलॉजी हो, ऐसा संभव हो कब, जब सॉफ्टवेयर सेम हो, हैंडसेट सेम हो, ऐसा कुछ किया जाए। तो इंडिया और अमेरिका ने ये तय किया कि अमेरिका भारत देश को एनक्रिप्टेड कम्युनिकेशन इक्विपमेंट टेक्नोलॉजी देगा ताकि भारत और अमेरिका के मिलिट्री कमांडर आपस में कम्युनिकेट कर सके, जो भी इंटेलिजेंस शेयरिंग चाइना के खिलाफ, पाकिस्तान के खिलाफ, पायरेसी, वो सब देख सके। एंड लास्टली 2020 में हमने अमेरिका के साइन, साइन किया basic exchange and cooperation agreement on geospatial cooperation या BECA। वो ऐसा कि अमेरिका के पास जो जीपीएस ग्लोबल पोजीशनिंग सिस्टम है, इंडिया ने अपनी वो सब I R N double S C NavIC type की सिस्टम बनाई, रशिया की अपनी ग्लोनास सिस्टम है।
तो अमेरिका हमको वो सब डेटा देगा, हम उनको डेटा देगा, ताकि जब भी हम कोई मिसाइल छोड़ रहे हो या ड्रोन्स छोड़ रहे हो तो वो ज़्यादा सटीकता से, एक्यूरेसी से टारगेट पे अटैक कर सके। तो ये सब हुआ है। मतलब आप समझिए अमेरिका के साथ अपने डिफेंस अग्रीमेंट में बातें क्या होती है। ऐसा नहीं कि बंदूक बेच दिया, मिसाइल बेच दिया, उसके अलावा ऐसा ढेर सारा communication, repair, service, spare part, ये सब हो रहा है। तो रशिया के प्रेसिडेंट पुतिन भारत यात्रा पे आए, एक अग्रीमेंट साइन हुआ कि छः लाख A K two zero three rifle बनाए जाएंगे, वो सब अमेठी में कारखाना बने, हमने कल देखा था। साथ ही साथ एक और भी बात थी, reciprocal military logistic support agreement यानी RE-LOS, रेलोस, वो साइन नहीं हो पाया। सरकार का कुछ ये कहना है कि अभी उसमें कुछ पॉइंट्स हमको और ज़्यादा क्लैरिफाई करने हैं, फिर फ्यूचर में साइन करेंगे। तो पॉइंट्स टू रिफ्लेक्ट क्या, जितना डीपर कोऑपरेशन इंडिया का अमेरिका के साथ हो रहा है उतना रशिया भी चाहता था, लेकिन अभी तक हो नहीं पाया। क्यों नहीं हो पाया? शायद ये भी तो हो सकता है कि अमेरिका ने प्रेशर डाला हो कि तुम ऐसा साइन मत करना मोदी जी, क्योंकि याद करो आगे रशिया से हमने वो S four hundred air defence missile खरीदे थे, उस वक्त भी अमेरिका नाराज़ था और अमेरिका का एक है कानून जिसमें वो रशिया या अपने दुश्मन देशों से मिलिट्री सामान खरीदने वाले देशों पर प्रतिबंध लगाता है, लेकिन भारत को वहाँ छूट दी थी। लेकिन फिर क्या होगा, ठीक है ये एक बार एक्सेप्शन, हर बार आप ऐसा मत करो वरना फिर अच्छा नहीं होगा। So maybe something is going on. आगे बढ़ते हैं पेज टेन, उसमें भी यूक्रेन रशिया का वापस मामला चल रहा है। उसे हम देखिए, मामला ये कुछ वर्षों पहले रशिया ने यूक्रेन का क्रीमिया इलाका कब्जे में किया था और वापस उधर अपनी सेना भेजी है, कुछ तनाव चल रहा है। अब वो पूरा तनाव हमको नहीं समझना, हमें सिर्फ थोड़ी बहुत समझ होनी चाहिए वाई दे डिड इट. नक्शा खोलते हैं, ये अपना भारत देश, ऊपर ये रशिया, और इस तरफ हम चले ये है यूक्रेन, ये ऑरेंज कलर का। और यूक्रेन में भी ये जो छोटा सा इलाका है इधर, ये वाला चीज़, ये है क्रीमिया रीजन। तो रशिया ने वो अपने कब्जे में क्यों ले लिया था कुछ सालों पहले? क्योंकि यहाँ से वो फिर जाए इधर मेडिटरेनियन सी में यहाँ पर, और फिर वहाँ से वो ये सब भारत की तरफ, एशिया की तरफ अपने सामान को एक्सपोर्ट कर सके, या ज़रूरत पड़े तो अपने दोस्त सीरिया और मिडल ईस्ट के बाकी सब कंट्रीज़ में अपनी सेना को भेज सके, या इस तरफ साउथ इंडिया तक, साउथ अमेरिका तक पहुंच सके। क्योंकि रशिया के नॉर्दर्न साइड में जो ऊपर आर्कटिक ओशन है उसमें बर्फ़ जम जाती है, तो इधर से वो अपनी मिलिट्री को, अपने एक्सपोर्ट को भेजना उसके लिए मुश्किल होता है। तो इसलिए उसे यहाँ पर कुछ स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हमेशा रहे हैं और अभी वापस तनाव चल रहा है। अभी वो एग्जैक्ट क्या तनाव है, क्या हुआ, वो कोई बहुत बड़ा मामला हो तो हम देखेंगे। आगे बढ़ते हैं, page nine, mains paper two polity और उसमें वो इलेक्शन रिलेटेड इश्यूज। महाराष्ट्र राज्य सरकार ने एक अध्यादेश किया था कि स्थानिक इकाइयों में Local Bodies, municipality, पंचायती राज बॉडीज़, उसके चुनाव में OBC समुदाय को 27% रिजर्वेशन दिया जाए।
मामला सुप्रीम कोर्ट में गया तो सुप्रीम कोर्ट ने वो रिजर्वेशन कैंसिल करवा दिया। क्यों? क्योंकि मतलब कैंसिल तो नहीं, अभी स्थगित करवाया, सस्पेंड करवाया, क्योंकि सरकार ने OBC समुदाय क्या इतना बैकवर्ड है या पॉलिटिकली उसका रिप्रेजेंटेशन पंचायती राज और अर्बन Local Bodies में इतना नहीं है कि अलग से रिजर्वेशन इज़ रिक्वायर्ड, उसका कोई डेटा अभी देना बाकी है। इससे पहले कुछ समय पहले हमने देखा था तमिलनाडु में भी वो वनियार समुदाय को OBC में कुछ सब कोटा दिया गया था अराउंड 10.5% रिजर्वेशन, लेकिन मद्रास हाई कोर्ट ने वो रद्द कर दिया क्योंकि उधर भी मत-, अ, तमिलनाडु राज्य सरकार ने डेटाबेस नहीं दिया था कि वो समुदाय ऐसा तो कितना, अ, पिछड़ा हुआ है कि उसको ये एक्स्ट्रा रिजर्वेशन चाहिए। सो पॉइंट्स टू रिफ्लेक्ट क्या है, शायद ये सब राजनीतिक पक्षों को भी पता है कि बिना डेटा दिए तो रिजर्वेशन इज नॉट जस्टिफाइड और कोर्ट उसको रद्द कर देगा, तो फिर वो ऐसा क्यों करते होंगे? लोक लुभावन के लिए चुनाव आ रहे हैं तो दे दनादन कर दो, भले फिर कोर्ट रद्द कर दे तो हम लोगों को ये कहेंगे नहीं हम तो आपके लिए कर रहे थे, ये तो कोर्ट ने हटा दिया। So like that this all thing is going on. मतलब separation of powers, relationship between executive judiciary, तो ये सब तनाव क्यों बनता है? क्योंकि ठीक से वो कानून बना नहीं रहे। <clears throat> आगे पेज 11 में इंडोनेशिया में एक माउंट सेमेरू वॉल्केनो ज्वालामुखी वापस फट रहा है। इंटरनेशनल समाचारों में आंग सान सू की, जो म्यांमार में स्टेट काउंसिलर और फॉरेन अफेयर्स मिनिस्टर थी कुछ 4-5 सालों के लिए, फिर उसको वापस वहाँ पर मिलिट्री रिजीम सैन्य तानाशाह आ गए और उसको जेल में बंद कर दिया। उस पर अलग-अलग मुकदमे चल रहे हैं। कुल मिलाकर there are 11 cases going on. वो अगर सब में वो कन्विक्ट हो गई तो 100 साल से ज़्यादा उसको सज़ा हो जाए। अभी एक दो मामले में उसको सज़ा हो भी गई। Incitement of breaching Covid curbs, लोगों में मतलब उसने कुछ दंगे फैलाए और कोविड के लॉकडाउन के नियमों का उल्लंघन किया, मास्क पहने बिना रैली किया, ऐसा कुछ 2-4 साल की उसको सज़ा हो भी गई है इसमें। तो इसमें पॉइंट्स टू रिफ्लेक्ट क्या है मेंस पेपर 4 एथिक्स के लिए? तो एक मुद्दा है लीडरशिप क्वालिटी। उसमें समझना यह है कि साउथ अफ्रीका में भी एक आंदोलनकारी एक्टिविस्ट थे नेल्सन मंडेला, जेल में भी गए थे, जेल से रिहा भी हुए, राष्ट्रपति भी बने। तो राष्ट्रपति बनने के बाद उनको वापस जेल में भेज दिया हो और वापस पूरी सरकार उथलाकर सैन्य शासन आया हो या ऐसा कुछ हुआ था? नहीं हुआ था। तो ऐसा क्यों? मंडेला की लीडरशिप क्वालिटी क्या थी? तो he was a more tactful leader, व्यवहारपूर्ण रवैया था उनका। उसको बाकी सब लोगों के साथ कैसे मिलके चलना है, दोस्तों के साथ भी दुश्मनों के साथ भी, उसको आता था। फॉर एग्जाम्पल जिम्बाब्वे, वहाँ पर भी ये अंग्रेज़ों की गोरो, गोरे लोगों की हुकूमत होगी, उसको हटाकर रॉबर्ट मुगाबे नाम का एक आदमी प्रेसिडेंट बना था। लेकिन जिम्बाब्वे में Robert Mugabe was a poor leader.
वो ये करता था कि हर जगह पर डैम चलाना है, थर्मल पावर प्लांट चलाना है, एयरपोर्ट चलाना है, सभी जगह से गोरों को हटा दो, रिमूव द वाइट पीपल, सिर्फ और सिर्फ अश्वेत ब्लैक लोग होने चाहिए। और वो भी ब्लैक पर्सन मतलब एक नहीं, उसमें भी अलग अलग ट्राइब्स होती है, तो मेरी कबीले के जो लोग हैं उसी को सरकारी नौकरी मिलनी चाहिए, ऐसा उसने बहुत किया, जिसके चलते जिसके चलते जिम्बाब्वे में हाई लेवल ऑफ इन्फ्लेशन, बहुत ज़्यादा महंगाई थी। एक डॉलर के सामने लाखों जिम्बाब्वे डॉलर या करेंसी, और उसमें भी इतना सारा ढेर सारा बंडल बंडल भर के पैसा ले जाओ तब आप कुछ चीज़ खरीद पाए। इकोनॉमिक प्रॉब्लम्स वेर मैनी। लेकिन साउथ अफ्रीका में ऐसा नहीं हुआ, क्योंकि मंडेला ने ऐसा नहीं किया कि मैं अब राष्ट्रपति बन गया हूँ तो सभी वाइट पीपल को नौकरी से हटा दूंगा और सिर्फ ब्लैक लोगों को ही रखना है, ऐसा वो नहीं था। तो ये हमको ये दिखाता है कि हर एक एक्टिविस्ट अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर नहीं बन सकता। जहाँ तक सूकी की बात है तो वो भी सब डेमोक्रेसी लाने के लिए एक्टिविज्म चलाती रही, लेकिन जब वो फिर मिनिस्टर बन गई तो मिलिट्री लीडर्स के साथ या दूसरे बड़े बिजनेसमैन के साथ जो कि वहाँ पर सब कंट्रोल कर रहे होंगे Economy को, माइनिंग एक्टिविटीज़ को, उन सब के साथ जो मिलकर चलना चाहिए, perhaps she did not have that tact, व्यवहार कुशलता नहीं थी, इसलिए उसके वादे चल रहे हैं। तो इसमें हमको समझना क्या है, एक तो ये कि ये जो ग्रेटा थनबर्ग और मलाला के फैंस हैं उनको भी ये चीज़ समझने की ज़रूरत है, हर एक एक्टिविस्ट अच्छा एडमिनिस्ट्रेटर नहीं बन सकता है। दूसरा, डेमोक्रेटिक फोर डेमोक्रेटिक फोर्सेस, वो अगर कोई देश में खुद ही कमज़ोर हो या आपस में उनका भेदभाव चल रहा हो तो अकेली सूकी भी क्या कर ले। आप जानते हैं म्यांमार में Buddhist majority and Rohingya Muslims आपस में उनके दंगे चलते हैं, माइनिंग टाइकून्स, माइनिंग उसमें मिलिट्री लीडर्स और बाहर के लोगों का सब दखल। तो वो अकेले से कैसे लोकतंत्र की स्थापना करे, सूकी अकेले कितना करे। लोगों के दिलों में खुद भी लोकतंत्र की भावना जागनी चाहिए। विदेशी ताकतों से आप उसको बोल तो सकते हैं, लेकिन अंत में वो उत्थान खुद से ही होना चाहिए, जैसे भारत में हमने डेमोक्रेसी और फ्रीडम हासिल किया है। ये एक पॉइंट्स हुए। दूसरा मुद्दा यहाँ सोचना ये है कि वो लालू यादव जो चारा घोटाले में कन्विक्ट हो चुके हैं, वो भी जमानत पे घूम रहे हैं, और इधर सूकी वो पहले भी पंद्रह साल घर में ही कैद थी और अभी भी नेता बनने के बाद भी वापस उसको सज़ा हो रही है। तो अगर भ्रष्टाचार के आरोपों में वास्तव में सज़ा मिली हो, ऐसा प्रतीत ना हो कि वो तो कन्विक्टेड है फिर भी बेल पे घूम रहे हैं और सब, तो भ्रष्टाचारियों के हौसले बुलंद होते हैं कि हमारा कोई कुछ उखाड़ नहीं सकता। So then it does not help combating the corruption among the politicians in future. आगे बढ़ते हैं, UPSC mains पेपर फोर, उसमें कंपेयरिंग कॉन्स्टिट्यूशन, सेक्युलरिज्म, चीन के राष्ट्रपति शी जिनपिंग ने यह कहा, राष्ट्रीय सुरक्षा के लिए धार्मिक नेताओं पर निगरानी रखना जरूरी है। It is necessary to keep supervision over the religious leaders for national security. और धर्म, धार्मिक जो भी कानून काम हो रहे हैं उस सब में रूल ऑफ लॉ, कानून का शासन होना चाहिए। और उसने कहा धर्म का चीनीकरण होना चाहिए, Sinicization of the religion. इसका मतलब क्या है? To make Chinese character of the particular religion, या कि कोई रिलीजन को चाइना के इन्फ्लुएंस में लाना। वो ऐसा कि बुद्ध धर्म जो भारत से पैदा हुआ है तो वो ऐसा इतिहास कोई बदल देना कि नहीं वो तो चीन से पैदा हुआ है, या फिर कि इस्लाम या क्रिश्चियनिटी उसमें जो वेटिकन या सऊदी अरब का अपना प्रभाव हो उसको कम करने के लिए कुछ और नए चीज़ करवाना, ऐसा वो शी जिनपिंग ने कहा कि हमने ऐसा करना चाहिए। और ख़ासकर ऑनलाइन रिलीजियस अफेयर्स में तो मतलब हम ऑनलाइन अपनी पैरेलल फेक न्यूज़ चलाए, ट्रोलिंग करवाए, ये सब होगा चीन में। तो पॉइंट्स टू रिफ्लेक्ट क्या है, भारत में हम लोग फॉरेन डोनेशन, फॉरेन फंडिंग को मॉनिटर करते हैं कि ताकि उसमें टेरर फाइनेंस वगैरह ना हो रहा हो, लेकिन उसके अलावा हम कोई रिलीजियस लीडर्स के ऊपर स्पेशल निगरानी रखो या इम्पोज इंडियनाइजेशन ऑफ रिलीजन कि ये सब धर्म जो विदेशी हैं वो भी भारत में पैदा हुए थे, ऐसा अलग से फेक न्यूज़ चलाओ, ऐसा सरकार खुद करती नहीं है, ना ही कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट में ऐसा बोलती है, जबकि चीन के राष्ट्रपति खुद ही ऑफिशियल स्टेटमेंट में बोले कि ऐसा कुछ करने की ज़रूरत है। So that was the newspaper for today. इसके अलावा कुछ खास काम का नहीं था, वो सब एक्सप्लेन सीरीज़ में वो नागालैंड में जो कल घटना हुई उसके आयाम हमने देख लिए थे। Economy में शेयर बाजार क्यों गिर रहा है वो तो हम पहले भी 25 बार देख चुके हैं। और जो भी न्यूज़पेपर कॉलम थे वही सब पुराना नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे और इधर उधर की वो क्लाइमेट चेंज, कोरोना बातें चल रही है। To improve your English you can read it, but मुझे कुछ खास मज़ा नहीं आया। खैर तो ये एक वीडियो था, अभी मैं एक और दूसरा वीडियो रिलीज़ करने वाला हूँ कि अभी जो UPSC prelims को सिर्फ छः महीने बाकी है तो अपनी स्टडी प्लान प्रायोरिटी क्या होनी चाहिए। So see you in the next video.